हेलो एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे तीन साल के बच्चे की afganisalwar और गोल दामन का सूट बनाना। आई होप कि आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगा और पसंद आएगा। पसंद आए वीडियो और हेल्पफुल रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं।
तो जी सबसे पहले हमने अपने फैब्रिक को यहाँ पर फोर फोल्ड में बिछा लिया है। ये देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, चार तह में हमने इसको बिछा लिया है। अब हम यहाँ पर बेल्ट का निशान लगाएंगे। जो हम इलास्टिक अटैच करेंगे ना ऊपर, उसके लिए हमने यहाँ पर दोनों तरफ से दो इंच पर निशान लगाना है और इन दोनों निशानों को हम इस तरह से ऐसे मिला देंगे। अब जो है हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो जो मेरी लंबाई है वो मुझे जो है, अ, बाईस इंच चाहिए टोटल, लेकिन मैं यहाँ पर साढ़े इक्कीस पर निशान लगा रही हूँ। हाफ इंच हमारा stitching में चला जाएगा जब हम नीचे से मोहरी, अ, जोड़ेंगे इसमें, और मोहरी हम एक इंच की जोड़ देंगे तो ये हमारी बाईस इंच रह जाएगी। ठीक है जी। तो देखिए दोनों तरफ से साढ़े इक्कीस पर हमने निशान लगाया है और इन दोनों निशानों को भी हम इस तरह से ऐसे मिला देंगे। और अब हम कमर का निशान लगाएंगे। तो जो हमारी कमर का निशान है वो हम हिप के अकॉर्डिंग लगाते हैं। तो हमारी हिप है यहाँ पर ट्वेंटी एट, अट्ठाईस, तो उसको हम फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा सेवन, और उसमें हमने तीन इंच यहाँ पर ऐड किया है लूजिंग के लिए। तो देखिए टेन इंच पर जो है हम इस तरह से ऐसे निशान लगा देंगे। तो अब जितना भी हमारा आएगा ना दस इंच, तो वहाँ पर हमने इस तरह से ऐसे जो है एक स्क्वायर बना लेना है टेन इंच का। तो जी मैंने निशान लगा लिए हैं। अब हम इन निशानों को स्केल की हेल्प से इस तरह से ऐसे मिला देंगे। तो जी ये जो है हमारी कमर का निशान लग जाएगा। अब हम यहाँ पर क्रोच एरिया का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम जो है करीबन डेढ़ इंच आगे की साइड इस तरह से ऐसे बढ़ाएंगे और ऐसे क्रोच एरिया की हम गोलाई दे देंगे। अब हम बॉटम का निशान लगाएंगे। बॉटम आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, अगर ज़्यादा प्लीट चाहिए तो इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं, कम भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है इसको रख रही हूँ बारह इंच, यानी कि चौबीस इंच होगा ये डबल। और इस तरह से हमने इसको ऐसे मिला देना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको मिला देंगे और अब हम यहाँ पर इसकी कटिंग कर देंगे। तो जैसे जैसे निशान लगाए हैं सेम वैसे ही वैसे मैं कटिंग कर दूंगी, क्योंकि ऑलरेडी मैंने जो है इसमें मार्जिन वगैरह सब ऐड कर लिया है। तो देखिए इस तरह से जो है हमने इसको कट कर देना है सिंपल। तो जी हमारी जो शलवार है वो उसकी कटिंग हो गई है। अब हम इसकी म्यानी की कटिंग करेंगे। तो देखिए म्यानी के लिए हमने अपने कपड़े को ऐसे डबल फोल्ड किया है और इस तरह से हम फोर फोल्ड कर देंगे। म्यानी लगाने से क्या होता है ना, बच्चा उठता बैठता है तो वो बीच से फटती नहीं है। अब हमने पहले नीचे से इसको कट कर कर इस तरह से ऐसे सीधा कर लेना है। अब जो म्यानी की लंबाई है वो हम रखेंगे करीबन पाँच इंच। तो देखिए मैं यहाँ पर जो है साढ़े पाँच ले रही हूँ, हाफ इंच सिलाई में चला जाएगा तो पाँच इंच रह जाएगी। और यहाँ पे ले रहे हैं हम सवा दो इंच। और इस तरह से ऐसे जो है तिकोना हम इस तरह से ऐसे इसको मिला देंगे और अब हम इसकी कटिंग कर देंगे।
तो जी ये जो है हमारी मियानी कट हो जाएगी। बहुत ईजी होता है इस शलवार को बनाना, देखने में टफ लगती है लेकिन बहुत ईजी होता है। अब देखिए इसको स्टिच कैसे करना है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो देखिए ये जो थे हमारे दोनों पौंचों को इस तरह से हम अलग कर लेंगे और एक दूसरे के जवाबी रखेंगे। जवाबी यानी कि एक दूसरे के आमने सामने। तो देखिए इस तरह से हमने इसको रखना है और सेंटर में हमने इसके म्यानी जोड़नी है। तो देखिए म्यानी को हम ऐसे रखेंगे और ये कॉर्नर से कॉर्नर पकड़कर इस तरह से ऐसे स्टिच करेंगे। देखिए मशीन पर भी मैं आप लोगों को बताती हूँ, इस तरह से सिंगल करना है और म्यानी को इस तरह से ऐसे क्रोच एरिया से हमने मिलाना है और यहाँ से हम स्टिच करते जाएँगे। और म्यानी सिलते वक्त आपने ध्यान रखना है कि इसको खींचना नहीं है। अगर आप लोग खींचेंगे ना तो आप लोगों का छोटा बड़ा पड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ओरेव फैब्रिक होता है तो वो खिंच जाता है। तो इसलिए आप लोगों ने खींचना नहीं है, अच्छे से मिलाते जाना है और फिर जो है स्टिच लगानी है। तो देखिए एक साइड से जो है हमारा स्टिच हो गया है और ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब हमने दूसरी दूसरी तरफ का पौंचा लेना है और उसको हम इसमें जो है अटैच करेंगे। तो इसको हम ऊपर की साइड से करते हैं, ये देखिए इस तरह से, और ऊपर से हम इसको स्टिच करना शुरू करेंगे। शुरुआत जब भी, भी किया कीजिए तो पक्का किया कीजिए और फिर सिलाई लगाना शुरू किया कीजिए। तो देखिए इस तरह से हम इसकी सिलाई लगाना शुरू करेंगे और अब म्यानी को हम बाहर की तरफ ले लेंगे इस तरह से ऐसे, और म्यानी को अब हम जो हमारा दूसरा साइड वाला पहुंचा था उसमें ऐसे स्टिच करना शुरू करेंगे। अगेन मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि खींचना नहीं है, मिलाते जाना है। पक्का कर कर हम धागा कट कर देंगे और सिलने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी। इसी तरह से हम दूसरे साइड की भी जोड़ लेंगे। तो देखिए दोनों साइड की म्यानी मैंने जोड़ ली है और ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब हम इसका जो हमारा बॉटम है पोंचा वो बनाएंगे। तो देखिए इसको हमने सीधा इस तरह से ऐसे रखना है और यहाँ पर हम प्लेट्स बनाएंगे। आप चाहें तो गैदर्स भी बना सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो मैं यहाँ पर जो है छोटी-छोटी प्लेट्स बना रही हूँ, मुझे ना प्लेट्स ज़्यादा अच्छी लगती हैं। आप छोटी बड़ी और बॉक्स प्लीट गैदर्स जो चाहें जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं, सबकी अपनी अपनी मर्ज़ी है, जिसको जैसा अच्छा लगता है वो वैसा बना सकता है। मैं यहाँ पर जो है इसी तरह से पूरे बॉटम में इसकी प्लेट्स बना दूँगी। तो जी प्लेट्स हमने बना दी हैं और बनने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी। बाकी को जो भी रेशे वगैरह निकलते हैं, धागे निकलते हैं, उसको कट कर देना, तभी काम में अच्छी फिनिशिंग आती है। तो देखिए प्लेट्स मैंने बना दी हैं। अब हमने जो है इसकी मोहरी तैयार कर ली है। देखिए एक इंच मैंने जो है पेस्टिंग जो हमारी बुकरम होती है ना उसको काट के इसके ऊपर चिपका दिया है, एक तरफ से फोल्ड कर दिया है और एक तरफ से हाफ इंच फैब्रिक छोड़ दिया है। अब देखिए ऐसे पलटते हुए मैं यहाँ पर ऐसे निशान लगा लूँगी। ये देखिए निशान बहुत ज़रूरी है, निशान लगा लीजिएगा वरना आपकी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो देखिए मैंने इस तरह से ऐसे निशान लगा लिया है कि हमारा कितना फैब्रिक stitching में जाएगा। अब मुझे ये थोड़ा सा सीधा नहीं लग रहा था तो मैं इसे कट कर कर बिल्कुल सीधा कर ले रही हूँ ताकि बिल्कुल एक जैसी stitching हो। अब देखिए मैंने निशान लगा लिए हैं। अब इसको हमने मोरी मतलब बॉटम में अटैच करना है। तो देखिए उल्टी हम इस तरह से ऐसे शलवार रखेंगे और इसको इस तरह से हमने रखना है। ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे इसको ऐसे मिलाते हुए, और जो हमारा निशान है ना बिल्कुल उस निशान पर ही हमने जो है सिलाई लगाते लाना है।
तो देखिए इस तरह से बाकी जो नीचे की प्लेट्स हैं उसको आप बिल्कुल अच्छे से ठीक करते जाइएगा, वरना प्लेट्स इधर उधर हो जाएँगी ना तो भी वो देखने में बहुत बेकार लगेगा और stitching हो जाएगी तो फिर आपको फिर दोबारा से खोलने में भी दिक्कत होगी। तो इसलिए पहले ही ध्यान देना है, प्लेट्स को बिल्कुल अच्छे से हमने बैठाना है। उसके बाद जो है जो ये बॉटम है ना इसका, इसको फिनिशिंग देनी है। तो देखिए अब पूरे बॉटम को हमने इस तरह से ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हम आगे की साइड इसको ऐसे पलट देंगे। ये देखिए इसको ऐसे कर कर जो इसके सिलाई का मार्जिन था उसको इसके अंदर हम इस तरह से ऐसे पलट देंगे। तो ऐसे ना बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। और अब इसके ऊपर हमने बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगानी है। जितनी किनारी पर जितनी फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएँगे उतना ही अच्छा आपका जो है नीचे का बॉटम दिखेगा। आप चाहें तो यहाँ पर लेस भी लगा सकते हैं। मेरे को भी लेस लगानी थी लेकिन मेरी कम पड़ गई इसलिए मैंने लगाई नहीं। अब देखिए यहाँ पर जैसे हम शलवार की मोहरी बनाते हैं ना वैसे भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो देखिए अब मैं वही बना रही हूँ। मैं सीधी सीधी लाइन जो है बनाकर और फिर दोनों तरफ थोड़ा सा जिग जैग वाला पैटर्न बना दूंगी। तो ये हमारी बिल्कुल शलवार की मोहरी जैसा हो जाएगा। और अगर आप लोग लेस लगाएं तो इस पर कुछ मत बनाइएगा और ले, लेस ना लगाएं तो इस तरह से आप मोहरी भी जो है इसकी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने जो है इसका जिग जैग वाला पैटर्न बना दिया है। अभी बनाकर मैं आप लोगों को और दिखाऊंगी कि ये किस तरह से दिख रहा है। तो जी मोहरी जो है हमारी बनकर तैयार है और वो कुछ इस तरह से दिख रही है। अब हमने इसको उल्टा इस तरह से ऐसे पलटना है। ये देखिए इसको हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और अब करीबन हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम इस पर stitching लगाना शुरू करेंगे। शुरुआत में सबसे पहले आपने पक्का करना है और फिर आपने इसको सिलते जाना है। और अगेन मैं बोल रही हूँ इसको भी नहीं खींचना है आपने, क्योंकि यहाँ पर भी ओरे फैब्रिक होता है, म्यानी से म्यानी बिल्कुल मिलनी चाहिए, वरना जब तक आप सिलते सिलते जाएंगे तो दूसरी तरफ आप पहुँचे तक पहुँचेंगे ना तो वो छोटा बड़ा हो जाएगा। तो यही दिक्कत आती है। तो इसलिए आप लोगों ने खींचना नहीं है, अच्छे से मिलाते जाना है और उसको स्टिच करते जाना है। म्यानी से म्यानी आपकी मिलनी चाहिए। तो जी देखिए अब इसी तरह से जो है हम सिलते सिलते दूसरे पहुँचे तक आ गए हैं और हमारा बिल्कुल परफेक्ट बैठा है। कई बार क्या होता है ना छोटा बड़ा हो जाता है तो बहुत दिक्कत होती है। अब हम यहाँ पर पक्का करेंगे और इसको कट कर देंगे। और अब यहाँ पर जो भी रेशे वगैरह निकल रहे हैं, जो भी धागे निकल रहे हैं उसको मैं कट कर दूंगी, क्योंकि यहाँ पर पीको भी हमने करानी है तो और अच्छी वो सॉरी ओवरलॉक करानी है तो और अच्छी जो है इसमें फिनिशिंग आ जाएगी, वरना इसके धागे ऐसे ही निकलते रहेंगे। इसलिए मैं इसको कट कर कर निकाल देती हूँ सबसे पहले। और अब सीधा कर कर मैं आप लोगों को इसे दिखाती हूँ। तो देखिए सीधी करने पर ये कुछ इस तरह से दिखेगी। दोनों पौंचे हमारे बनकर तैयार हैं। अब हम इसमें इलास्टिक अटैच करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इलास्टिक को मैंने ऐसे डबल फोल्ड किया है और यहाँ पर हम इसमें stitching लगा लेंगे। तो इलास्टिक किस हिसाब से लगानी है, जितनी भी आपकी कमर होगी उसमें से आपने चार या पाँच इंच माइनस कर देना है, ठीक है। जैसे मेरी एग्जैक्ट थी पच्चीस, तो मैंने पाँच इंच माइनस करके बीस इंच की इलास्टिक लगाई है।
अब हमने इस तरह से ऐसे रखना है इसको और ऐसे हम सिंगल कर लेंगे, फिर हम इलास्टिक रखेंगे, इसको भी हम ऐसे सिंगल कर लेंगे और ऊपर की तरफ ऐसे फैब्रिक हम अंदर की तरफ करेंगे। हल्की सी हमने ढील देनी है और फिर इस पर जो है हमने stitching लगानी शुरू करनी है। और stitching लगाते वक्त आपने ध्यान रखना है कि आपकी जो सिलाई है वो आपकी इलास्टिक पर ना चढ़े। अगर इलास्टिक पर चढ़ जाएगी तो फिर आपकी इलास्टिक नहीं लग पाएगी, तो इसलिए आप लोगों ने ध्यान रखना है। तो ये तो देखिए निशान के अकॉर्डिंग बिल्कुल हम रखेंगे, फैब्रिक को अंदर करेंगे, हल्की सी ढील देंगे और stitching लगाना शुरू करेंगे। और अगेन इलास्टिक पर नहीं चढ़ानी है। बाकी इलास्टिक लगाने के कई तरीके मैं बता चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना अगर समझना आए। ये सबसे ईजी तरीका होता है इलास्टिक अटैच करने का। तो देखिए अब इसी मेथड से जो है हम इसको पूरा कंप्लीट कर लेंगे इसी तरह से ऐसे ही। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको ऐसे कंप्लीट कर लिया है। हल्की फुल्की झोल भी आती है तो वो नहीं पता चलता है क्योंकि यहाँ पर जो है श्रिंक आ जाती है और ये फैब्रिक जो है बहुत ज़्यादा सरकने वाला था, तो इस इसलिए इसमें थोड़ा सा जो है फिनिशिंग लाने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अब हमने इसको इस तरह से ऐसे खींचना है और सेंटर में इसको ऐसे खींचते हुए सिलाई लगानी है। ऐसे हम खींचते हुए सिलाई लगाते हैं ना तो हमारी जो सिलवटें हैं वो सारी आपस में बढ़ जाती हैं और बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है देखने में। ये देखिए अब आप लोग देख सकते हैं पहले कैसा लग रहा था और ये वाली stitching के बाद कैसा लग रहा है। तो देखिए ऐसे खींचते हुए जो है हम पूरे इसकी कमर पर ऐसे ही जो है सिलाई लगा देंगे इलास्टिक पर।
तो जी इलास्टिक के बाद मैंने इसको जो है आयरन कर लिया है और आप लोग देख सकते हैं हमारी जो शलवार है वो कितनी परफेक्ट जो है वो बनकर तैयार हुई है। ये देखिए ये इसकी इलास्टिक आप लोग देख सकते हैं और जो इसकी मोहरी है, बॉटम है, वो भी आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर लेस भी लगा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मेरे पास अभी ख़त्म हो गई है लेस, बट मुझे इसे कंप्लीट करना था तो मैंने इसको कंप्लीट कर दिया है। बाद में मैं यहाँ पर एक लेस भी लगाऊंगी तो ये और भी प्यारी लगेगी। बाकी दोनों बॉटम आप लोग देख सकते हैं। बाकी मैंने मोहरी का डिज़ाइन भी बनाया है, ये भी बहुत सुंदर लग रहा है, बिल्कुल परफेक्ट बैठी है। बीच में मियानी इसलिए लगाई है ताकि बच्चे उठना बैठना बहुत करते हैं तो बहुत अच्छे से जो है बिल्कुल कंफर्टेबल रहे। बाकी ये है इसकी final finish look. I hope कि आप लोगों को जो है आज का वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब जो इसके ऊपर का कुर्ता मैं बनाने वाली हूँ ना, वो मैं जो है राउंड जो हमारा बॉटम होता है ना उस तरह का बनाऊंगी। तो I hope कि आज का वीडियो जो है आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।